नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Tally prime में आपको अपने सप्लायर्स के लेजर को कैसे क्रिएट करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपने Tally prime बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, आप ज़ीरो से स्टार्ट कर रहे हैं, तो मेरी वीडियो को वॉच कीजिए। डेफिनेटली आप अकाउंट्स का काम सीख जाएंगे एंड करने भी लगेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले ऑलवेज मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है, मुझे अप्रिशिएट कीजिए, मेरे चैनल को सपोर्ट करके, लाइक करके एंड शेयर करके, एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी कोई वीडियोस मिस नहीं पर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
Tally prime को ओपन कर लीजिए। अब हम यहाँ से देखेंगे कि आपको अपने सप्लायर्स यानी कि जिनसे आप परचेस करते हैं उसके लेजर को कैसे क्रिएट करना है। तो क्रिएट पे क्लिक कीजिए। यहाँ आपको सारे ऑप्शन मिलते हैं। ग्रुप क्रिएट करना है, लेजर क्रिएट करना है, करेंसी क्रिएट करना है, वाउचर टाइप क्रिएट करना है, स्टॉक ग्रुप क्रिएट करना है, stock category, stock item, unit, godown. आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि सप्लायर्स के लेजर को आपको कैसे क्रिएट करना है। तो उसके लेजर को क्रिएट करने के लिए हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है लेजर का ऑप्शन, क्योंकि हमें लेजर क्रिएट करना है। तो यहीं से हम सेलेक्ट कर लेते हैं लेजर का ऑप्शन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नई विंडो ओपन हो गई है। यहीं से हम लेजर को क्रिएट करेंगे। तो आपके सप्लायर्स का जो भी नेम है, जो भी आपके पार्टी का लेजर है जिससे आप परचेस करते हैं, उसका नेम आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर ले रही हूँ Suman Education hub. ये कंपनी का नेम जो भी आपका होगा आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। उसके बाद एंटर प्रेस करके अंडर आपको सेलेक्ट करना होता है ग्रुप, कि ये जो लेजर आप क्रिएट कर रहे हैं वो किस ग्रुप में क्रिएट कर रहे हैं। तो जो हमारे सप्लायर्स के लेजर होते हैं जिनसे हम परचेस करते हैं उनका लेजर हम क्रिएट करते हैं अंडर ग्रुप सनरी क्रिएटर्स। तो यहाँ पे आपको सनरी क्रिएटर्स सेलेक्ट कर लेना है। एंटर प्रेस करोगे आप तो maintain balances bill by bill में यस कर लेना है। एंड इस पार्टी का जो रजिस्टर्ड एड्रेस है वो यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। डिटेल में आप यहाँ पे फिल कर लीजिए, आपको यहाँ पे इनफ स्पेस मिल जाता है। उसके बाद स्टेट आपको सेलेक्ट करना है कि जो आपके सप्लायर्स हैं वो किस स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे आपको ड्रॉप डाउन में सारे स्टेट मिल जाएंगे। मैंने दिल्ली सेलेक्ट किया है क्योंकि हमारा जो सप्लायर है वो दिल्ली के हैं। उसके बाद जो पिन कोड नंबर है वो डाल दीजिए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है बैंकिंग डिटेल्स। तो यहाँ पे प्रोवाइड बैंक डिटेल्स, अगर आप अपने सप्लायर्स का बैंकिंग डिटेल्स यहाँ प्रोवाइड करना चाहते हैं तो यस करके कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसको नो रहने दीजिए।
उसके बाद यहाँ पे टैक्स रजिस्ट्रेशन डिटेल्स फिल करनी होती है, जिसमें कि रजिस्ट्रेशन टाइप में आपकी जो पार्टी है अनरजिस्टर्ड है, रजिस्टर्ड है, रेगुलर है, कंपोजिशन है, कस्टमर है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपकी पार्टी रजिस्टर्ड है तो रेगुलर सेलेक्ट करना है। एंड जीएसटी नंबर में आप उस पार्टी का जीएसटी नंबर फिल कर लीजिए। एंड यहाँ पे जो लेजर है वो कंप्लीट हो चुका है। हम एक्सेप्ट करेंगे तो पहला लेजर हमने क्रिएट कर लिया है। इसी टाइप से आपके जितने भी सप्लायर्स के लेजर हैं आपको क्रिएट कर लेना है। मैं एक और आपको शो करती हूँ कि कैसे क्रिएट करना है। जो प्रोसीजर है वो सेम रहेगा, सेम प्रोसीजर को फॉलो करके आपको अपने सप्लायर्स के लेजर को क्रिएट करना है। और लेजर क्रिएट करना है आपको तो यहीं पे इस स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, यहीं पे अगेन आपको सेम प्रोसीजर फॉलो करते हुए पार्टी का जो नेम है वो टाइप कर लेना है। जैसे कि मैंने शिव ट्रेडिंग कंपनी किया है। अंडर आपको जो ग्रुप है वो सेम सेलेक्ट करना है, सनरी क्रिएटर्स। उसके बाद maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। पार्टी का जो एड्रेस है रजिस्टर्ड वो यहाँ पे आपको डिटेल में फिल कर लेना है। उसके बाद स्टेट आपको सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट में आपको अपने सप्लायर्स का स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। अगर लोकल है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लीजिए, महाराष्ट्र है तो यहाँ पे महाराष्ट्र की पार्टी है इसलिए मैं यहाँ पे महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लेती हूँ। पिन कोड नंबर में पिन कोड नंबर प्रोवाइड कर दीजिए और जो भी इस पार्टी का जीएसटी नंबर है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। जीएसटी नंबर फिल करने के बाद इसको आप सेव कर लीजिए। सेम प्रोसीजर फॉलो करके आपके जितने भी सप्लायर्स हैं उन सारे सप्लायर्स के लेजर को आप इस टाइप से Tally prime में क्रिएट कर सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Tally prime में आप अपने बायर्स के लेजर को कैसे क्रिएट करेंगे। तो क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको Tally prime को ओपन कर लेना है एंड यहाँ से आपको लेजर क्रिएट करने के लिए गेटवे ऑफ Tally से क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही उस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक लेजर का ऑप्शन शो होगा, उस पर क्लिक कीजिए। अब ये जो विंडो ओपन हो गई है यहीं से आपको अपने बायर्स के लेजर को क्रिएट करना है। जो आपसे जिनको आप सेल करते हैं उनके लेजर को हम क्रिएट करेंगे। तो जो भी आपके बायर के लेजर का नेम है वो टाइप कर लीजिए। तो, तो मैंने यहाँ पे शिवम ट्रेडिंग कंपनी जो है वो टाइप कर ली है। अंडर आपको सेलेक्ट कर लेना है सनरी डेटर्स, क्योंकि जो हम सेल करते हैं, जो हमारे बायर्स होते हैं उसके लेजर को हम सनरी डेटर्स के अंडर में क्रिएट करते हैं। Maintain balances bill by bill, इसको यस कर लीजिए। और यहाँ पे जो पार्टी का एड्रेस है वो कम्प्लीटली आपको फिल कर लेना है। एड्रेस फिल करने के बाद जो स्टेट है वहाँ पे जो भी आपके बायर का स्टेट है वो सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि अगर दिल्ली का बायर है तो दिल्ली सेलेक्ट कर लीजिए, महाराष्ट्र का बायर है तो महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन टाइप में आपको रेगुलर रखना है अगर आपकी पार्टी रजिस्टर्ड है।
उसके बाद पार्टी का जीएसटी नंबर सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आपको मैनुअली टाइप कर लेना है अपने पार्टी का जीएसटी नंबर एंड इस टाइप से इस लेजर को सेव कर लीजिए। तो आपके बायर का जो लेजर है वो क्रिएट हो गया है। इसी टाइप से और भी बायर्स के लेजर हैं तो आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। सेम वे से करना है, मैं आपको एक और क्रिएट करके बता रही हूँ। तो यहीं पे जो स्क्रीन ओपन है यहीं से आपको नेम में अपने पार्टी का नेम टाइप कर लेना है एंड जो ग्रुप है वो सेम रहेगा, sundry debtors, maintain balances bill by bill, इसको यस कर लीजिए। एंड पार्टी का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है, एड्रेस डिटेल में फिल कर लेना है। एंड उसके बाद जो आपका जो बायर है उसका जो स्टेट है वो सेलेक्ट कर लीजिए। स्टेट जो भी है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। पिन कोड में pin code and registration type में अगर पार्टी रजिस्टर्ड है तो रेगुलर कर लीजिए और यहाँ से आपको ऑप्शन मिलते हैं अनरजिस्टर्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी पार्टी अनरजिस्टर्ड है तो। इस लेजर को सेव कर लीजिए। इस टाइप से आपको जितने भी बायर्स के लेजर हैं वो क्रिएट कर सकते हैं। सेम वे को फॉलो करते हुए इस लेजर को क्रिएट कर लेना है। Thank you and keep watching my videos.
Description box से चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच भी कर सकते हैं, आप मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस को कवर करने की मैंने अपने वीडियोस में अपने चैनल में कोशिश की है, स्टिल कर रही हूँ एंड इन फ्यूचर में भी मैं करती रहूँगी। बस आप सभी लोग मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिए, साथ देते रहिए। I wish ये जो वीडियो मैंने इंट्रोडक्शन वाली आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।
Thank you and keep watching my videos.
अगर हेल्पफुल रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।
Thank you and keep watching my videos.